Uttar Pradesh का Lakhimpur Kheri, यहाँ दलित परिवार की महिलाओं और बच्चों से मारपीट और छप्पर जलाने के आरोप में पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस इन आरोपियों के चार साथियों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। घटना 12 अक्टूबर की है। Magalganj थाना क्षेत्र के Khurram Nagar गांव के बाहर एक खाली पड़ी सरकारी जमीन पर दलित और Muslim परिवार के बीच कब्जे को लेकर पिछले कई साल से विवाद चल रहा था। इस जमीन पर दोनों पक्षों ने दावा किया है। आरोप है कि गांव के रहने वाले Mohammad Latif ने अपने साथियों की मदद से गांव के बाहर छप्पर डालकर रह रहे दलित परिवार के रंजीत भार्गव समेत उनकी पत्नी और बच्चों की लाठी डंडों से जमकर पिटाई की। उसके बाद छप्पर से बने मकान में आग लगा दी। मौके पर मौजूद एक युवक ने पिटाई और घर को आग लगाने का वीडियो शूट कर लिया और सोशल मीडिया पर डाल दिया। वीडियो वायरल होने के बाद Lakhimpur Kheri जिले के डीएम शैलेंद्र कुमार सिंह ने आरोपी लतीफ और उसके साथियों पर मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू करने के आदेश दिए हैं। इस बारे में पीड़िता कुसुमा देवी ने बताया, ये ग्राम समाज की जमीन है जो प्रधान ने हमें दी थी। उन्होंने कहा था कि आप इसमें रहो। आरोपी पचास आदमी लेकर आए थे, सब लोग मुंह बांध कर आए थे। ये लोग आते ही मारपीट करने लगे। सास को मारा, हमको मारा, हमारी देवरानी को मारा, बच्चों को मारा। हम लोगों ने कहा कि आग मत लगाना, लेकिन वो नहीं माने। हमारे कपड़े जल गए, गेहूं चावल जल गए। Lakhimpur Kheri जिले के एसपी विजय ढुल ने बताया कि गांव के Khurram Nagar के पास में बंजर भूमि पर कब्जा करने के लिए दो पक्षों के बीच विवाद हुआ। एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर मारपीट और छप्पर जलाने का आरोप लगाते हुए Magalganj थाने पर तहरीर दी थी। केस दर्ज कर दो नामजद आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अन्य चार को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। इस पूरे प्रकरण में राजस्व विभाग द्वारा भी जांच की जा रही है कि किस कारण से जो बंजर भूमि है उस पर इन लोगों द्वारा कब्जा करने का प्रयास किया जा रहा था। Lakhimpur Kheri के डीएम शैलेंद्र कुमार सिंह का कहना है कि इस घटना में पुलिस ने आईपीसी की कुछ धाराओं के साथ एससी एसटी एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। पहली नजर में जमीन को लेकर विवाद है। जमीन ग्राम समाज की है जिस पर दोनों पक्ष अपना अपना कब्जा बता रहे हैं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए The Lallantop.
Facebook पर क्या फैला, ट्विटर पर कौन हुआ ट्रोल, यूट्यूब की ट्रेंडिंग से लेकर इंस्टा के सब झोल, सोशल मीडिया की हर उठापटक एक जगह। सोशल लिस्ट सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे The Lallantop पर।